अस्सलाम वालाईकूं वरहमतुलाही वबरकातु हूँ वेलकम बैक टू आज चानल वोप यौला गूड़ अट यौ होम एंडूइंग ग्रेट आज हम पढ़ते हैं सबक नंबर 4 जोमेट्री में हिंदी सी अमल बहुती आसान सबक है और स्कोरिंग भी है तो इसको आप लोगी स्किप ना करें इसमें यहाँ पर हिंदी सी अमल में हम देखेंगे मुतिशाबा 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 मु तो मुसल्स बनाना, एक नुक्ते रास मुश्टरीख हो तो मुसल्स की तश्कील करना इसके बाद जो है वो दायरे का ममास बनाना तो ममास भी हम पढ़ चुके हैं, दायरा सबक में तो हम बहतर तरीके से जानते हैं कि ममास यानी क्या है, दाइरा यानी क्या है, मरकज यानी क्या तो ये आसानी से हम बना सकते हैं इसमें हम पढ़ेंगे दाइरे पर वाके नुक्ते से गुजरता हुआ दाइरे पर ममास बनाना फिर दायरे के मरकस का इस्तमाल करके बनाना और मरकस का इस्तमाल किये भी गयर बनाना तो इसमें हम ये दो टॉपिक देखेंगे इसके बाद दायरे के बेरूनी नुक्ते से दायरे पर ममाज बनाना हम ये देखेंगे इसमें सिर्फ जो है वो आपको मश्क दो ही दी गई है 4.1 और 4.2 4.1 में जो है वो मुसलस है और 4.2 में जो ममाज बनाना है फिर मजमी सवाला थे तो बहुत ही छोटा सबक है और बहुत आसान और इंटरेस्टिंग भी है तो आप लोग घ्यान से देखिएगा अब यहां पर हम देख लेते हैं कि हमने पिछली जमातों में क्या किया हुआ है तो दिये हुए खत के बाहर दिये हुए नुक्ते से खत के मतوازी गुजरता हुआ खत किचना इसके बारे में भी हम जानते हैं ये दिया हुआ खत है तो खत के बाहर अगर कोई नुक्ता है तो उसके मतवाजी हम खत किस तरह से कुछते हैं गुनिया की मदद से दिये हुए कते खत का गुनिया की मदद से परकार की मदद से दिये हुए कता खत का हमूदी नासिफ किचना ये भी हमको मालूम है हमूदी नासिफ दो मसावी हिसों में तक्सीम करना मसल्स के अजला की लंबाईयों और जावियों में से काफी अजिज़ा दिये हो तो मसल्स बनाना ये भी हमें आता है इसके बाद दिये हुए कता को दीवी तादात के मसावी हिसों में तक्सीम करना है यहाँ पर खता को तक्सीम करना है फिर दिये हुए निजबत में दिये हुए कता खत को तक्सीम करना है यह जितनी निजबत दी गई है उसमें उसको तक्सीम करना दिये हुए जाविये के मुतमासिल जाविया बनाना तो ये तमाम चीज़ों जो हम मर्श नमबर 4.1 और 4.2 में कही न कहीं थोड़ा बहुत इस्तमाल करेंगे तो ये सारी चीज़े जो हमको मालूम होना जरूरी है, हमको बनाना आना जरूरी हो तो हम अब हम क्या देखते हैं, हम इन्हें किस तरह से बनाते हैं, इसमें से जो जरूरी चीज़े हैं, वो किस तरह से कंस्ट्रक करना है, वो हम देख लेते हैं कि हमको इसको किस तरह से बनाना है थोड़ी सी हमारी याद दहानी हो जाएगी पिछली जमातों में जो हमने पड़े होंगे कही न कहीं हमारे दिमाग में होगा तो वो जो है वो फ्रेश हो जाएगा तो उसको देखने के बाद फिर हम इंशालला मश्क शुरू करेंगे तो यहाँ पर कुछ बेसिक खिजे हैं वो हम देख लेते हैं याद दहानी कर लेते हैं उमूदी नासिफ खीचना तो उमूदी नासिफ के लिए हम क्या करेंगे पहले एक जो है वो पास्सम लमबाई का जो है वो कता ले लेंगे और नाम इसका लिख देते ही एक उमूदी नासिफ लिए हमारे पास क्या मरहला है नमबर एक आदे से ज़्यादा नुक्ता ए पर रखकर आदे से ज़्यादा फास्टा लेना बी पर भी रखके हम वोई क्राम कर सकते हैं तो हम क्या करे लेंगे यहाँ पर परकार की मदद से जो है इसका आदे से ज़्यादा हिस्सा हम पहले ले लेंगे तो यहाँ पर हमने आदे से ज़्यादा हिस्सा इसका ले लिया यह आधा है यहां पर और उससे थोड़ा सा जादा अब उसके बाद हम क्या करेंगे कॉस बना लेंगे यहां पर यहां पर हम यहां पर एक कॉस बनाएंगे और फिर यहां नुक्ता ए पर रखकर जो है वो हम नीचे भी एक कॉस बना लेंगे तो यहाँ पर हम क्या करेंगे नीचे की जानिफ भी जो है वो एक कॉस बना लेंगे अब इसके बाद में हम परकाल की नुख जो है वो नुखता बी पर रखेंगे और इसके बाद में दोनों तरफ जो है वो इस कॉस को कता करता हुआ एक कॉस बना लेंगे तो इस तरह से हम जो है वो इसको कता करता हुआ एक कॉस बना लेंगे तो यहां पर हमको दो कतार मिल गए अब यहां पर यह दूसरे को जहां कता कर रहे हैं उससे गुजरता हुआ जो है वो हम एक खत कीज देंगे तो यह जो है वो कता एबी का उमूदी नासिफ है तो यह उमूदी नासिफ हम ने देखा किस तरह से किशना अब हम देखते हैं इसके बाद हम देखते हैं पांस सम लंबाई का हम एक कता किचेंगे और उसके जो है वो चार मसावी हिस्सों में उसको तक्सीम करेंगे तो चार मसावी हिस्सों में तक्सीन करना है इसके लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले हमको पांस सम इसके चार मसावी हिस्से करना है लेकिन कत्ता की लंबाई जो है वो पांस सम ले लीजे छे सम ले लीजे तो सवाल में है कि पांस सम लेड़ना है हमको तो हम यहाँ पर क्या करेंगे पांस सम जो है वो यहाँ पर इसकी लंबाई ले लेंगे और इसके बार में नाम लिख देंगे यहाँ पर A और B अब इसके हमको यहाँ पर हमको इसके चार मसावी इससे करना है तो हमको सबसे पहले क्या करना है यहाँ पर जाविया बनाना है तो हम जाविया ले लेंगे यहाँ पर 30 का 40 का जाविया बना लेंगे तो इसका second step क्या होगा हमारा जाविया बनाना तो यहाँ पर हम जो है वो 40 का जाविया बना लेते हैं सवाल में दिया नहीं लेकिन नसावी इससा करना है सबसे पहले हमको एक कता खिशना है फिर हमको एक जाविया बनाना है तो हमने यहाँ पर यहाँ पर हमने यह इस से गुजरता हुआ जो है वो एक खत खिश दिया अब यह जाविया कितने का है हमने यहाँ पर लिया है चालिज डिवनी का जाविया इसी तरह से एक जाविया हमने यहां बनाये उपर की जानिब सेम वही जाविया हमको यहां पर नीचे की जानिब भी बनाना है तो यहां पर हम क्या करेंगे इसको हम यहां पर चालिस डिग्री तो चालिस का हां है अंदर की तरफ चालीस का जाविया जो है वो अंदर की तरफ बनेगा तो यहां पे हमने निशान लगा लिए इसके बाद में यहां से हमने इसे गुजरता होगा जो है वो एक ख़त की जो अब ये भी कितने का है जाविया 40 डिग्री का है ठीक है तो जाविया बनाने के लिए आपको ये मालून होगा कि अगर 40 है तो अंदर की तरफ होगा और अगर 90 है नबे से कम है तो अंदर की तरफ आएगा और 90 से जादा है तो जाविया जो है वो बाहर की जानी होगा तो अब यहाँ पर हमको इसके 4 मसावी इससे करना है थीक है तो 4 मसावी इससे के लिए पहले स्केल की मदद से एक्सम का फासला ले लेंगे और उसके बाद में हम इसके यहाँ पर चार कॉस बनाएंगे क्योंकि हमको यहाँ पर चार मसावी इससे करना है तो इसलिए हम इसके तो यहाँ पर हम क्या करेंगे इसको इसकी मदद से जो है वो कॉस बनाएंगे इसके बाद में परकार की नोग जो है वो हमको दूसरे कॉस पर रखना है और फिर सेम जो है वो हमको एक कौस बनाना है इसके बाद फिर परकार की नोग जो है वो हमको दुसरे वाले कौस पे रखना है और एक कौस बनाना है तो इस तरह से हम क्या करेंगे ये हमको कौस बनाना है तो यहाँ पर हम कौस परकार की मदद से जो है वो इसके चार मसा भी इससे कर लेंगे और इसके बाद में जो है वो इनको मिला देना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पर जो A है उसको हम यह आकरी वाले से मिला देंगे यहाँ पर इससे मिला देना है पिर यहाँ पर यहाँ से तो इस तरह से यहाँ पर जो है वो कता AP के चार मसाविस है यहाँ A है तो हम यहाँ A1, A2, A3 और यह जो है वो A4 इसी तरह से यह B1, B2, B3 और B4 तो यहाँ पर कता दिया गया है उसके मसाविसों में इसको तक्सीम करना है तो सबसे पहले महरहला क्या है एक कता कत खिजना बाद में इस पर कोई भी जाविया लेना पैमाईश का कितनी भी तो यहाँ पर हमने 40 का पैमाईश का जाविया ले लिए तो जो जाविया हमने उपर की तरफ लिया है वो नुक्ते बी बे जो है वो नीचे की जानिव लेना है और फिर परकार की मदद से और स्केल की मदद से जो है वो एक सम का फासला लेना है और हमको जितने मसाव इससे करने के लिए कहा गया है हमको पहले ए पर रखकर एक सम का एक कॉस खीचना है फिर रखक यह जो साइड जो है उसको मिलाते नहीं यह यहां से इसको मिलाना जो है वो शुरू करते ही ठीक है तो शकल जो है वो गलत हो जाती तो सबसे पहले जो आकरी नुक्ता है और यहां पर उसको मिला लो और फिर दर्मियान वाले को मिला लो तो इस तरह से यह जो एक कते खत के जो के लिए इसकेल की मदद से जो है वो हम पहले एक ख़त कीच लेंगे हमने यहां पर एक ख़त कीच लिया इसके बाद में हम जाविया बना देंगे तो जरूरी नहीं कि आप मेजरमेंट लेकर जाविया बना इस तरह से हमने जाविया बना दे अब सेम जो है वो इसके मुतमासि पीच लेंगे तो यह हमने आनोना की कम पेचाते हैं, धूज दूसरा बना दूसराा है भूर क्रेंगे ज़सां चुड है। जितनी हमने घुजा हैं क्ना पीछ सकते हैं. आप इस तरह से observed भूल में प्सक्राइ सबने से गरेख कार दूस्कूड है। ठीक है यह नीचे चला गया है लेकिन हमको सिप यहां तक जो है वो कॉस किछना है अब जितनी परकार में हमने फासला लिया है वही सेम परकार जो फासला जो है वो हमको यहां पर रखना है और फिर जो है वो यहां से भी हमको एक कॉस किछना है तो हम क्या करेंगे परकार की क्या करेंगे फिर रखेंगे यहां पर और परकार की नोट जो है वो यहां पर रखेंगे और हम क्या करेंगे यहां पर अब हमको यहां से कॉस किशना है तो हम थोड़ा सा इसका फासला कम कर देंगे ताकि हम जो है वो इसको पॉस कीच सके अब हम स्केल यहां से जो है वो एक पॉस कीचना है हमको इस तरह से हमको यह पॉस कीचना है अब फासले को ना बदलते हुए हम क्या करेंगे परकार की नोप हम सेम यहां पर लेकर जाएंगे और फिर यहां से भी एक कौस खीचेंगे अब यह कौस हमने खीच लिए अब हम क्या करेंगे स्केल की मदद से जो है वो इससे गुजरता हुआ एक ख़ट खीच देंगे तो यह जो है वो हो गया हमारा यहां पर हम नाम दिख देते हैं जाविया A, B, C के मुतमासिल जो है वो हमारा जाविया P, Q, R है तो यहां पर यह डॉट नहीं बनाना यह यहां पर जो एट है उसी में यह डॉट बन गया लेकिन आपको इस तरह से डॉट नहीं बनाना ठीक है तो इस तरह से यह हम इस तरह से इसके ζाविय के मुतमासिछ जाविया बनाएंगे. एक वापस से मैं बता देती हुम जाविय के नासिर किशनी के लिए एक पहले हम जाविया बना लेंगे अन्दाजे से जसे जिस तरह से अब इसके मुतमासिन हमको ख़त किशना है तो यहां पर हम परकार की नोख रखकर पहले एक कौस बना लेंगे वही फासले को कायम रखते हुए हम क्या करेंगे यहां पर भी वही सेम कौस बना लेंगे इसके बाद परकार की नोख यहां रखेंगे और यहां पर कता करता हुआ जो है वह एक कौस बना लेंगे और फिर वही फासला रखकर हम यहाँ पर भी एक कॉस बना लेंगे और उसके बाद में उससे गुजरता हुआ जो है वो एक ख़त खीज देंगे तो इस तरह से यह एक जाविय के मुतमासी जो है वो दूसरा जाविया बनाना है अब यहाँ पर मुसलस A, B, C बनाने हैं A, B, C मुसलस किस तरह से बनाना है वो देख लेंगे तो सबसे पहले मुसलस बनाने के लिए यहाँ पर एक रफ शकल बना लेंगे हम A, B, C A, B की लंबाई है 4.2 सम B, C की लंबाई है 5.3 सम और A, C की लंबाई है 3.7 सम यह हमने रफ कच्छी शकल बना ली कच्छी शकल जो है वो बनाना जरूरी है इसकी वज़े से क्या होगा कि हमारी जो शकल बनेगी फाइनली वो रॉंब नहीं होगी तो इस तरह से कच्छी शकल हमने बना ली है अब हमारा जो बेस है B, C 5.3 है तो सकेल की मदद से हम पहले 5.3 सम ले लेते हैं तो हमने ये 5.3 सम ले लिए हैं आपर इसका नाम लिग भी हमने B और C इसके बाद हमको क्या बनाना है A, B और A, C अब दोनों में यहां नुकता B और यहां पर C तो B से जो है वो 4.2 सम लेना है और C से जो है वो 3.7 sum लेना है तब जाके हमको A नुकता में लेगा तो इसके लिए हम क्या करेंगे पहले A, B बना लेंगे बी A बना लेंगे इसकी लंबाई कितनी दी गई है इसकी लंबाई दी गई है 4.2 sum तो हम क्या करेंगे, परकार में पहले 4.2 सम का फासला ले लेंगे तो यहाँ पर हम इसका 4.2 सम का फासला ले लेंगे हमने यहाँ पर परकार की मदद से 4.2 सम का फासला ले लिया अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, मुक्तब B पर रखकर हम एक पॉस बना लेंगे इस तरह से जो है वो हम एक कौस बना लेंगे अब इसके बाद में AC की लंबाई कितनी दी गई है 3.7 सम है तो हम परकार की नुप जो है वो नुक्ता C पर रखेंगे और उसकी लंबाई दी गई है 3.7 सम तो सबसे पहले हम 3.7 ले लेते हैं यहां पर हमने 3.7 लेना है तो यहां पर हम जो है वो यह 3 और यहां पर हमारा यह 7 हो ठीक है अब यहां पर हम क्या करेंगे परकार की नुप जो है वो C पर रखकर हम इस से गुजरता हुआ जो है वो एक कौस कीच लेंगे तो इस तरह से यह हमें फॉस की जिए अब हमको क्या करना है यह नुकार यह नुकता A है अब यहां पर इसको B से मिलाना है और यहां पर इसको C से मिलाना है तो हम यहां पर इसको मिला देंगे और यह हमारा नुकता A तो इस तरह से b लखनें की जहां में पर हमने रफ शर्ट बना ली तो हम यह सुब इतना ही बनाएंगे इसमें कीमत लिकनी करी हमको जरू है तो इस तरह से यह मुष्लस बनाने का तरीका हुग आज हमने देख लिया तो हमारी मश्क म क्या है मुतिशाबह मुसल recomend के tech सबस्रेक चाल चीजे जो है तो कटा का अमूदी नासिफ खिशना फिज आविय के मुत्मासिफ बनाना मुसल सबस्रेट नाना फिर क्सा थाइका कसे थै Kट केुट moti वहीं के इसको तख्वेक écritरण करना तो यह पांच चीजे जो है वह आगे